नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
कोलकाता के आरजीकर कॉलेज में ट्रेनी डॉक्टर से रेप मर्डर केस के मुख्य आरोपी संजय रॉय ने एक बार फिर इस पूरी घटना के लिए ममता सरकार को आरोपी बताया है। इस बार उसने विनीत गोयल का नाम लिया है, जो घटना के समय पुलिस कमिश्नर थे। सोमवार 11 नवंबर को सियालदह कोर्ट में पेशी के बाद उसे वापस ले जा रहे थे। तब उसने पुलिस वैन में चीख चीख कर कहा कि मैं आपको बता रहा हूं कि यह विनीत गोयल था जिसने पूरी घटना की साजिश रची और मुझे फंसाया। इससे पहले 4 नवंबर को संजय ने पहली बार ममता सरकार पर आरोप लगाया था। सियालदह कोर्ट में पेशी के बाद पुलिस जब संजय को बाहर लेकर निकली तो पहली बार वह कैमरे पर कहता नजर आया कि ममता सरकार उसे फंसा रही है, उसे मुंह न खोलने की धमकी दी गई है। आरजीकर अस्पताल में 8 अगस्त की रात ट्रेनी डॉक्टर का रेप और मर्डर किया गया था। 9 अगस्त को विक्टिम की बॉडी मिली थी। 10 अगस्त को पुलिस ने संजय रॉय को गिरफ्तार किया था। 4 नवंबर को सियालदह कोर्ट ने कोलकाता के संजय के खिलाफ आरोप तय किए। आज से मामले की सुनवाई शुरू हो गई है। जूनियर डॉक्टरों ने रेप मर्डर घटना के खिलाफ 10 अगस्त से 31 सितंबर तक 42 दिन तक हड़ताल की थी। डॉक्टरों ने सरकार के सामने पहले 5 मांगे रखी थी। इनमें से एक विनीत गोयल के इस्तीफे की मांग थी। इनमें से सरकार ने 3 मांगे मान ली। 17 सितंबर को विनीत गोयल को कमिश्नर के पद से हटा दिया गया। सीएम ममता ने 2 अन्य मांगों और शर्तों पर विचार करने का आश्वासन दिया था।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।